अज़िए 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 हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है डिज़िटल वाश्या के यूट्यूब चैनल में मैं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा एक बार फिर हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ तो चलिए देखते हैं कि आज का हमारा टॉपिक क्या है कोरल रो तो जान लेते हैं कोरल ड्रो के बारे में कोरल ड्रो क्या है कोरल ड्रो को सन 1987 में माइकल बुलान और पैट पैरिन्ट नामक वक्तियों ने पैक्टर ग्राफिक ट्रॉइंग की दर्च पर तयार किया था जिसको 16 जन्वरी सन 1989 में इनिशिली रिलेज किया गया सन 1989 में ही जन्वरी से लेकर जुलाई तक कोरल ड्रो को चार बार अपडेट किया गया तो ये तो हो गया कि कोरल ड्रो क्या है अब दूसरे कोईशन को लेते हैं ग्राफिक टिजाइनिंग में कोरल ड्रो की क्या भूमिका है ग्राफिक डिजाइनिंग में वैसे तो बहुत सारे सौफ़वेर का अस्तिमाल किया जाता है लेकिन कोरल ड्रो अपने टूल्स और फार्मिट के वजे से अपने एक अलग इस्थान रगता है तो देखते हैं कि कोरल ड्रो में क्या खासियत है कोरल ड्रो में दिये गई जिन तोल्स है। इतने यूस्टू हैं कि इसलिक्सिवल इतने उस ठीमाल करके हम कोई भी मुश्किल डिजाइन बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और दूसरी जो इसकी खास बात है कि कोरल ड्रो एक पेक्टर ग्राफिक डिजाइन सॉफ्ट्वेर है हम इसमें जो भी डिजाइन बनाते हैं उसको हम कोई भी साइज कितना मर्जी री साइज करें उसकी क्वालिटी पर इसका कोई फरत नहीं पड़ता है तो चलिए ये भी कुश्शन हमने देख लिया आगे एक और कुश्शन लेते हैं कोरल ड्रो के वर्जन के बारे में कुछ जानते हैं कोरल ड्रो ने सन 1989 से लेकर सन सन 2016 तक 18 संसकर्ण यानि की 18 वर्जन रिलीज किये हैं जिसमें कोरल ने बहुत सारे छोटे बड़े बदलाव किये हैं इसका जो सबसे लेटस वर्जन है कोरल एक्स एट वो 15 मार्ज सन 2016 को चारी किया गया है तो हमने कोरल ड्रो के वर्जन के बारे में भी जान लिया अब देखते हैं कि कोरल ड्रो में क्या काम होता है कोरल ड्रो के क्या कारे है कोरल ड्रो एक ग्राफिक डिजाइनिंग का सौफ़वेर है तो कोरल ड्रो में हम डिजाइनिंग से सम्बंदित काम करते हैं जैसे हम coral draw के अंदर कोई भी visiting card, business card, logo, letter hat, invitation card, greeting card, banner, hoardings, posters, pamphlet और भी बहुत सारी चीज़ों के designs बना सकते हैं और यह सबी चीज़ें हमें print करनी होती हैं तो printing purpose के लिए भी coral draw के designing बहुत एहम बानी जाती है अब थोड़ा सा बात करते हैं coral draw का जो सबसे latest version आया है coral draw x8 उसके बारे में अभी हाल ही में 15 माज सन 2016 को यह version रिलीज हुआ है और इसमें बहुत सारे नई features को introduce किया गया है इन ही कुछ नई features के बारे में मैं आपको बताऊंगी सबसे पहले feature के बारे में जानते हैं font manager font manager में आप खुद का एक font collection बना सकते हैं और बहुत ही असानी से उसे अपनी font list में access कर सकते हैं आप कोई भी font search करके यह जान सकते हैं कि यह font installed है या नहीं तो यह तो हो गया font manager का काम जो इसका second update है वो है window 10 supported विंडू 10 supported में आप जो coral draw की windows है विंडू के borders है और desktop area है उनका color change कर सकते हैं और बहुत सारे plugins और extension को कैसे प्राप्ट कर सकते हैं यह भी आप इस feature के अंदर सीख सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसके एक और update के बारे में healing clone tool healing clone tool से आप अपने photo में बहुत ही असानी से adding करके और उसे effective बना सकते हैं आगे बढ़ते हैं और जानते हैं एक और update के बारे में working with curves working with curves में आप अपने design के curves को आसानी से designing के curves में आसानी से बदलाओ कर सकते हैं और अपने curves को copy कर सकते हैं कहीं और paste कर सकते हैं duplicate curve बना सकते हैं यह सारे चीज़े आप working with curves में कर सकते हैं इसके एक और एफेक्ट के बारे में जानते हैं Gashin Blur Effect Gashin Blur Effect से हम अपनी इमेज में एक blur lens को शामिल करके उसे और attractive बना सकते हैं उसमें और editing करके उसे और खुब्सूरत बना सकते हैं Drop Shadow में भी हम Gashin Blur का इस्तमाल कर सकते हैं एक और update के बारे में जानते हैं Enhanced Knife Tools Enhanced Knife Tools में आप Prehand और Bezier Tool की मदद से अलग-अलग design बना सकते हैं अलग-अलग effect बना सकते हैं और इसे इस्तमाल कर सकते हैं तो ये कुछ updates के बारे में मैंने थोड़ी बहुत information आपके साथ share की है और भी बहुत सारे updates Coral X8 के अंदर हुए हैं और पुराने जो संस्क्रण था उसने जो tools थे उनमें भी बहुत सारी बदलाव किये गए हैं तो इन सब बदलाव को और इन सारे updates को विस्तार पूर्वक समझाने के लिए coral draw X8 की tutorial video series हिंदी में हम अपने channel पर बहुत चल्द upload करने वाले हैं यदि आप coral draw X8 को हिंदी में सीखना चाहते हैं तो अभी हमारे channel को सब्सक्राइब कर लिजिए जिससे की जैसे ही हमारी coral draw X8 की ये tutorial series हमारे channel पर upload होगी इसकी जानकारी आपको तुरंथ मिल जाएगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो like के बटन पर click करना ना भूले इस वीडियो से सम्मंदित कोई सुछाओ या सवाल हो तो comment box में comment करें आप हमारे YouTube channel को subscribe करके आने वाली वीडियो की जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं अमारे social media channels जैसे facebook, twitter, google plus, instagram, whatsapp आभी को भी join करना ना भूले लेखते रहे, सिखते रहे, स्वस्त रहे, धन्यवाद